एलियन्स के अस्तित्यों को लेकर दुनिया भर में चर्चा तेज हो गई है। आए दिन एलियन्स को लेकर नए नए दावे किये जा रहे हैं। कई बार लोगों ने धर्ती पर एलियन्स देखने का दावा किया है। ब्रहमांड में क्या एलियन का अस्तित्व है इस सवाल का जबाब जानने की बैग्यानीक सालों से कोसिस कर रहे हैं लेकिन अभी तक उन्हें कोई काम्यावी नहीं मिली है कुछ लोगों ने दावा किया है ब्रहमांड में एलियन रहते हैं उनका मानना है कि धर्ती पर जिस तरह से इनसान रह रहे हैं वैसे ही एलियन भी किसी ग्रह पर रहते हैं बताया जाता है कि एलियन धर्ती पर आ चुके हैं और उन्होंने इनसानों पर रिसर्च भी सुरू कर दिया है लेकिन अभी तब किसी के पास इस बात का शाबूत नहीं है कि भ्रह्मान में एलियन का अस्तित्व है अब सवाल यह है कि अगर एलियस मवजूद हैं तो कहां रहते हैं इन सवालों के बीच एक्सपॉर्ट्स ने चौकाने वाला दावा किया है एक्सपॉर्ट्स ने थेवरी में यहां दावा किया है कि इस इस्थान पर सबसे अधिक देखे जाने की वजह से एलियन की पसंदीदा जगह बताई है एक्सपॉर्ट्स ने अमेरिका में इस्थित एक जगह को एलियन की पसंदीदा जगह बताई है उनका दावा है कि वासिंग्टन को एलियन सब से अधिक पुसंद करते हैं और उन्होंने यहाँ पर डेर्ड हिलाग से ज्यादा बार यूफो देखने का दावा किया है 1974 से दर्ज आंकडों के अधार पर यह दावा किया गया है नेशनल यूफो रिपोर्टिंग सेंटर के रिजिस्टर में यह आंकडा दर्ज है लोगडाउन के दोरान रिटायर अमेर्की अधिकारियों ने दावा किया था कि अमेरिका की सरकार एलियन के बारे में बहुत कुछ जानती है और उन्होंने कहा कि वह दुनिया से क्यों जानकारी छिपा रही है यह पता नहीं है वासिंग्टन में एक लाख लोगों में से 88 लोगों ने एलियन्स देखने का दावा किया है दर्ज रिकॉर्ड्स के मुताबिक डेट लाख से अधिक बार यूफो यहां पर उतरते हैं जिसके अधारपन एक्सपोर्ट्स ने वासिंग्टन को एलियन्स की पसंदीदा जगह बताई है आकड़ों का अध्यन करने पर पता चला है कि जुलाई के महीने में एलियन्स के हल चल अधिक रहती है अमेरिका में दिखने वाले यूफो और एलियन्स के दावे को रेजिस्टर किया जाता है जिसके अधार पर जुलाई के महीने में सबसे अधिक एलियन्स देखे गए हैं सबसे अधिक वासिंग्टन में एलियन्स देखने की घटना हुई है